आप देख रहे हैं दखल NEWS.
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत ने कहा, अब शीघ्र बने राम मंदिर। आरएसएस की बीजेपी को सलाह, MP में 78 विधायकों की टिकट काटो, शिवराज गोविंदपुरा से लड़े चुनाव। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एनडी तिवारी का निधन, पिछले एक साल से चल रहा था इलाज। मंत्री पद से एमजे अकबर का इस्तीफा, सापाक्स ने कहा राज्यसभा में भी इस्तीफा दे अकबर। और मोदी ने की कार्यकर्ताओं से बात, कहा कांग्रेस के आरोप चुनावी मनोरंजन। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने कहा कि राम जन्मभूमि पर शीघ्र राम मंदिर बनना चाहिए। राजनीतिक कारण से कुछ लोग इस मसले को उलझाए हुए हैं। भागवत ने कहा इसके लिए सरकार को पहल करना चाहिए। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आज अपना तिरानवां स्थापना दिवस मना रहा है। इस मौके पर नागपुर में संघ द्वारा पथ संचालन का आयोजन किया गया। संघ प्रमुख मोहन भागवत की मौजूदगी में स्वयंसेवकों ने पथ संचालन किया। भागवत ने अपने संबोधन में कहा, देश में भजन, भोजन और भ्रमण के संस्कार हमें देखने होंगे। घर के लोगों में संस्कार डालने की जरूरत है, क्योंकि डंडे के डर से नहीं चलता समाज। समाज अपने संस्कार से चलता है। भागवत ने कहा कि अब शीघ्र राम मंदिर बनना चाहिए, सरकार को भी इसके लिए प्रयास करना चाहिए।
अब पता चल गया कि वहाँ मंदिर है, नीचे है, सब सिद्ध हो चुका है। फिर भी न्यायालय में प्रकरण है और लंबा हो रहा है। अब कितना लंबा हो जाए भाई? हिंदू समाज तो कितने वर्षों से राह देख रहा है। और लोग जानते हैं, सत्य भी जानते हैं, निर्णय तुरंत आ भी सकता है, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको इस पर राजनीति चलानी है, वो इसको लंबा करते हुए दिखाई देते हैं। राजनीतिक लोग हैं। ये राजनीति नहीं आती तो मंदिर कब का बन चुका होता, सबके सहयोग से बनता, लेकिन राजनीति आ गई बीच। और इसलिए राम जन्मभूमि आंदोलन के एक सहयोगी संगठन के नाते हम कहते हैं नहीं, राम जन्मभूमि पर शीघ्रतापूर्वक राम मंदिर बनना चाहिए।
नोबेल पुरस्कार से सम्मानित और सामाजिक कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी भी संघ के वार्षिक विजयदशमी समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। मंच पर वे संघ प्रमुख के बगल में बैठे नजर आए।
उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री एनडी तिवारी का तिरानवे साल की उम्र में निधन हो गया। वे पिछले एक साल से बीमार थे और राजधानी दिल्ली के मैक्स हॉस्पिटल में उनका इलाज चल रहा था। कांग्रेस के सीनियर लीडर और उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री एनडी तिवारी का आज निधन हो गया। ब्रेन स्ट्रोक के कारण नारायण दत्त तिवारी को 20 सितंबर 2017 को मैक्स अस्पताल में भर्ती कराया गया था। अब उनकी किडनी ने काम करना बंद कर दिया था। तिवारी देश के इकलौते ऐसे नेता हैं जो दो राज्य उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रहे हैं। कांग्रेस की कई सरकारों में वह केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की कैबिनेट में विदेश मंत्री रहे। इसके अलावा आंध्र प्रदेश के राज्यपाल के तौर पर भी वे सेवा दे चुके हैं। व्यक्तिगत जिंदगी से जुड़े सनसनीखेज किस्सों के चलते वह चर्चित रहे। एनडी तिवारी साल 2009 में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे। एक दिन टीवी पर उनकी एक कथित सेक्स सीडी सामने आई, जिसने पूरे देश की राजनीति में भूचाल ला दिया। इसके बाद एनडी तिवारी को राज्यपाल पद से इस्तीफा देकर वापस लौटना पड़ा। सीडी कांड को उन्होंने अपने खिलाफ विरोधियों की साजिश बताया था। इसके बाद से ही तिवारी का राजनीतिक करियर खत्म हो गया था। मध्य प्रदेश में चुनाव से ठीक पहले आरएसएस के फीडबैक से बीजेपी थोड़ी टेंशन में आ गई है। आरएसएस ने मौजूदा 78 विधायकों को टिकट न देने के साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह को भी बुधनी की जगह भोपाल की गोविंदपुरा सीट से चुनाव लड़ने का सुझाव दिया है। संघ परिवार ने मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार से उसके 78 विधायकों को उनके खराब परफॉर्मेंस के चलते बदलने को कहा है। बीजेपी की स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी की मीटिंग के दौरान इस मुद्दे पर भी चर्चा हुई। इसमें सबसे बड़ी बात तो यह है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को भी अपनी बुधनी सीट से चुनाव न लड़ने की हिदायत दी है, बल्कि शिवराज सिंह के लिए गोविंदपुरा विधानसभा क्षेत्र को सबसे उपयुक्त बताया गया है। इसमें पार्टी के उच्च पदाधिकारी इस बात से सहमत हुए थे कि सिर्फ संभावित विजेताओं को ही चुनाव चुना जाएगा और किसी दूसरे फैक्टर पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। मीटू के भंवर में आए एमजे अकबर ने विदेश राज्य मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। उनके ऊपर अब तक 20 महिला पत्रकारों ने मीटू अभियान के तहत आरोप लगाया है। अकबर पर पहला आरोप वरिष्ठ पत्रकार प्रिया रमानी ने लगाया था, जिसमें उन्होंने एक होटल के कमरे में इंटरव्यू के दौरान की अपनी कहानी बयां की थी। पीएम नरेंद्र मोदी ने अकबर का इस्तीफा स्वीकार कर राष्ट्रपति के पास भेज दिया है। रमानी के आरोपों के बाद अकबर के खिलाफ आरोपों की बाढ़ आ गई है और एक के बाद एक कई अन्य महिला पत्रकारों ने उन पर संगीन आरोप लगाए हैं। अकबर पर ताजा आरोप एक विदेशी महिला पत्रकार ने लगाया है। महिला ने कहा कि 2007 में जब वो इंटर्नशिप के लिए आई थी तो वो सिर्फ 18 साल की थी और उनके साथ एमजे अकबर ने गलत हरकत करने की कोशिश की। यह पहली बार है कि मोदी सरकार के किसी मंत्री ने किसी विवाद में घिरने के बाद अपने पद से इस्तीफा दिया है।
इस्तीफे के पहले अजीत डोभाल ने उनसे मुलाकात की थी और फिर बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को इसकी रिपोर्ट दी थी। हालाँकि एमजे अकबर ने अपने ऊपर लगे आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। वहीं एमजे अकबर के इस्तीफे के बाद प्रिया रमानी ने ट्वीट कर कहा, अकबर के इस्तीफे से हम महिलाओं को सुकून मिला है। हम खुद को दोषमुक्त महसूस कर रही हैं। मुझे उस दिन का इंतजार है जब कोर्ट से भी मुझे न्याय मिलेगा। एमजे अकबर ने भले ही केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन वे मध्य प्रदेश से राज्यसभा सदस्य हैं। सपाक्स नेताओं ने अकबर से कहा कि उन पर गंभीर आरोप है, इसीलिए उन्हें तत्काल राज्यसभा से इस्तीफा दे देना चाहिए। मीटू कैंपेन में 20 से अधिक महिलाओं ने पूर्व केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री एमजे अकबर पर यौन शोषण के गंभीर आरोप लगाए, जिसके चलते अकबर को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। सपाक्स पार्टी की उपाध्यक्ष पूर्व आईएएस डॉक्टर वीणा घाणेकर ने मांग की है कि अकबर मध्य प्रदेश की राज्यसभा सीट से भी इस्तीफा दे। सपाक्स पार्टी ने केंद्रीय मंत्री एमजे अकबर के इस्तीफे को जनता और देश की महिलाओं की जीत बताया है। श्रीमती घाणेकर ने कहा कि श्री अकबर मध्य प्रदेश से राज्यसभा की सीट पर से भी इस्तीफा दें, अन्यथा सपाक्स पार्टी इस मुद्दे पर शांत नहीं बैठेगी। उन्होंने कहा कि भाजपा शासन में वैसे भी महिलाएँ सुरक्षित नहीं हैं। सपाक्स पार्टी के महासचिव हरिओम गुप्ता ने भी कहा कि प्रदेश में आए दिन महिलाओं के साथ अत्याचार के मामले सामने आ रहे हैं। वहीं अब पार्टी के केंद्रीय मंत्री महिलाओं की सुरक्षा के स्थान पर उनके शोषण में शामिल हो गए हैं। भाजपा को उनसे तत्काल राज्यसभा सदस्य पद से भी इस्तीफा लेना चाहिए।
बहुत दबाव पड़ा तब मंत्री जी ने इस्तीफा दिया है। तो हमारी सपाक्स पार्टी ये मांग करती है कि मध्य प्रदेश का नाम कलंकित ना हो और मध्य प्रदेश से चूँकि वो राज्यसभा सदस्य हैं तो राज्यसभा से भी जब तक वो सदस्य इस्तीफा नहीं देते हैं तब तक इस महिलाओं की अभिव्यक्ति या स्वतंत्रता को आ, सही तरीके से समर्थन प्राप्त नहीं होगा। और यदि वो ऐसा नहीं करते हैं तो सपाक्स पार्टी इसके विरोध में जन आंदोलन करेगी।
बस्तर में कांग्रेस पृष्ठभूमि वाले महेंद्र कर्मा के परिवार में चुनाव को देखते हुए बगावत देखने को मिल सकती है। झीरम घाटी हमले में नक्सलियों ने महेंद्र कर्मा की हत्या कर दी थी। इसके बाद महेंद्र कर्मा की पत्नी देवती कांग्रेस विधायक चुनी गई थी। अब उनके बेटे भी टिकट चाह रहे हैं। घोर नक्सल प्रभावित दंतेवाड़ा विधानसभा इस बार कांग्रेस के लिए गले का कांटा बन गई है। इस विधानसभा क्षेत्र से नक्सली हमले में मारे गए स्वर्गीय महेंद्र कर्मा की पत्नी देवती कर्मा कांग्रेस की विधायक हैं। पिछली दफा भी इस विधानसभा सीट से महेंद्र कर्मा के दोनों पुत्र दीपक कर्मा और छविंद्र कर्मा ने कांग्रेस से टिकट मांगा था, मगर पार्टी ने महेंद्र कर्मा की पत्नी देवती कर्मा को टिकट दिया था। सहानुभूति की लहर में देवती कर्मा चुनाव जीत भी गई, जबकि दीपक कर्मा को लोकसभा क्षेत्र बस्तर से चुनाव लड़वाया गया था, जिस पर वे पराजित हुए थे।
स्वभाव से बागी प्रवृत्ति छविंद्र कर्मा तब मन मारकर चुप रह गए थे, मगर इस बार उन्होंने खुली बगावत कर दी है और कांग्रेस से टिकट मांगा है, मगर कांग्रेस देवती कर्मा को ही चुनाव लड़वाना चाहती है। ऐसे में छवेंद्र कर्मा ने बागी होकर चुनाव लड़ने की घोषणा कर नामांकन फॉर्म ले लिया। इस बगावत को शांत करने के लिए पार्टी ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भूपेश बघेल को दंतेवाड़ा भेजा। भूपेश बघेल मान मनोबल में जुटे हुए हैं। इस मसले को हमारे संवाददाता संजीव पचौरी से समझने की कोशिश करते हैं। संजीव जी, राजनीति मां बेटे के बीच में आ गई है। संजीव पचौरी विशेष संवाददाता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। संजीव, मां बेटे, राजनीति मां बेटे के बीच में आ गई है।
जी, ये अब क्लियर हो चुका है कि माँ बेटे के बीच में यहाँ जंग होगी, क्योंकि आज छविंद्र कर्मा ने नामांकन फार्म ले लिया है निर्दलीय के तौर पर, जबकि कांग्रेस पार्टी देवती कर्मा उनकी माँ को चुनाव लड़ाएगी।
जी, जी,
ये बहुत ही प्रतिष्ठित परिवार रहा है, महेंद्र कर्मा जी की परिवार रहा है, राजनीतिक तौर पर उनकी विरासत थी ये।
जी,
और चूंकि कांग्रेस पार्टी ने पिछली बार भी उनके महेंद्र कर्मा की शहादत को बढ़ाने की कोशिश की थी और उसमें सफल भी हुए थे, उनको लगता है कि फिर एक बार ऐसा हो सकता है। छविंद्र कर्मा एक युवा नेता है और काफी एक क्या कहा जाए विद्रोही प्रवृत्ति के नेता है वो, तो निश्चित तौर पर ये जंग अब माँ बेटे के बीच में तय है।
जी, जी। देवती देवती तो जीत गई थी विधानसभा चुनाव, लेकिन राज्यसभा सीट पर उनके बेटे को हार का सामना करना पड़ा था।
देखिए, जो बड़े बेटे हैं मिस्टर दीपक कर्मा, उनको पहले उन्होंने उन्होंने भी टिकट मांगा था विधायक विधानसभा का, लेकिन पार्टी उनको समझा दिया था और उनको लोकसभा चुनाव लड़ाया गया था, वो हार गए थे।
जी, जी,
छविंद्र कर्मा छोटे हैं और लेकिन विद्रोही प्रवृत्ति के हैं, जैसे उनके पिता विद्रोही प्रवृत्ति के हुआ करते थे वैसे वो भी हैं, और उन्होंने तय कर लिया है कि इस बार चुनाव लड़ना है, मां के खिलाफ चुनाव लड़ना है। हालांकि कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि भारतीय जनता पार्टी भी इस बगावत को हवा दे रही है, लेकिन अंदर से अंदर में क्या है ये तो नहीं कह सकता, लेकिन ये तय है कि अब चुनाव में दोनों माँ बेटे सामने होंगे।
जी, जी, शुक्रिया संजीव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नमो ऐप के जरिए मध्य प्रदेश, झारखंड और मुंबई के भाजपा कार्यकर्ताओं से लाइव चर्चा की। प्रधानमंत्री ने होशंगाबाद जिले के दो कार्यकर्ताओं से बात की और इन भाजपा कार्यकर्ताओं के सवालों का जवाब भी दिया। बीजेपी कार्यकर्ताओं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाइव संवाद किया और उनके सवालों के जवाब दिए। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद से पीएम नरेंद्र मोदी से भी कार्यकर्ता रूबरू हुए। नमो ऐप के जरिए दो कार्यकर्ताओं ने जब सवाल पूछे तो प्रधानमंत्री ने उन सवालों का बड़ी ही सहजता से जवाब दिया। साथ ही कांग्रेस के आरोपों के सवाल पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, चुनाव की थकान मिटाने मनोरंजन की जरूरत होती है। आप कार्यकर्ता उन सवालों को मनोरंजन समझकर लिया करो। पीएम के लाइव कार्यक्रम में सांसद, विधायक और पार्टी के पदाधिकारी मौजूद थे।
प्रधानमंत्री जी, मेरा आपसे एक सवाल है। देश को आजाद हुए इतने वर्ष हो गए हैं, लेकिन फिर भी कुछ जिले इतने पिछड़े हुए हैं, इसके लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है? मेरा ये सवाल है आपसे, कृपया जवाब देने की कृपा करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
होशंगाबाद में तो बड़े पावर प्रोजेक्ट का काम बहुत तेजी से चल रहा है और मैंने सुना है कि होशंगाबाद में हर गाँव को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के द्वारा अच्छे से जोड़ा गया है।
राष्ट्रीय खादी उत्सव के मौके पर भोपाल हाट में खादी की छटा बिखरी नजर आई। खादी वस्त्रों के नए डिजाइन रैंप वॉक के जरिए मॉडल्स ने पेश किए। राष्ट्रीय खादी उत्सव 2018 का रंगारंग शुभारंभ भोपाल हाट में हो चुका है, जहां हर ओर खादी ही खादी नजर आ रही है। पारंपरिक खादी से आधुनिक खादी तक सब कुछ यहां मौजूद है। मॉडल्स इन खादी वस्त्रों को रैंप पर पेश कर खादी के विभिन्न आयाम दर्शाकर खादी को प्रमोट कर रहे हैं। राष्ट्रीय खादी उत्सव 2018 में मध्य प्रदेश के विभिन्न अंचलों में कार्यरत बुनकरों एवं परंपरागत कारीगरों के द्वारा उत्पादित खादी वस्त्रों को पेश किया गया है। इस आयोजन में मध्य प्रदेश एवं अन्य 10 राज्यों से 80 खाद ग्रामोद्योग इकाइयों ने भाग लिया। इस उत्सव में खासकर पश्चिम बंगाल एवं बिहार का मसलिन खादी, कोसा सिल्क, राजस्थान, उत्तराखंड एवं जम्मू कश्मीर शॉल, कोट जैकेट जैसे कई खादी वस्त्र उपलब्ध हैं।
ये राष्ट्रीय खादी उत्सव 12 तारीख से शुरू हुआ है और 22 तारीख तक चलेगा और इसमें न केवल अपने राज्य की खादी के वस्त्र और सूती, रेशमी, ऊनी कपड़े यहाँ पर विक्रय के लिए उपलब्ध हैं, बल्कि हमारे प्रदेश के बाहर के दूसरे राज्यों से भी यहाँ पर खादी की संस्थाएँ आई हैं जो अपने कपड़े लेके यहाँ पे उपस्थित हुए हैं और बहुत सारे डिज़ाइनर, बहुत सारे विभिन्न रंगों के, विभिन्न डिज़ाइनों के कपड़े यहाँ पर सबको आज उपलब्ध हो रहे हैं। और खादी के अलावा ग्रामोद्योग की वस्तुएँ भी आप यहाँ पे देख सकेंगे।
भोपाल हाट में खादी वस्त्रों के नए डिजाइन रैंप वॉक के जरिए मॉडल्स ने पेश किए। रैंप पर खादी के बाग print, discharge print, Kalamkari, Gond art print के सलवार सूट, डिजाइनर कुर्ते, कोट, शेरवानी, कोसा जैकेट, मलवारी सिल्क एवं माहेश्वरी साड़ियां नजर आई। इन वस्त्रों को शकील खान और रेणु नायक ने डिजाइन किया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।